Hello guys, welcome welcome back to my channel कहानी हरिद्वार से। आज मैं आपके लिए एक ऐसी मौत की कहानी लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही वियर्ड थी। इसमें भी कोई क्राइम नहीं हुआ था, सिर्फ ये एक ऐसी स्टोरी है जिसको सुनकर आपको एहसास होगा कि मौत किसी भी तरीके से हमारे सामने आ सकती है। तो अब हम चलते हैं सीधे अपनी स्टोरी की तरफ। अगर आप लोग एबरडीन स्कॉटलैंड में एक बोट पर चढ़ें और उसके बाद आप सेवन आवर्स के लिए ईस्ट की तरफ बढ़ें तो वहां पर पहुंचकर आपको एक बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा जायंट जिसे हम कह सकते हैं, मैन मेड स्ट्रक्चर दिखेगा। ये जो बिल्डिंग हम इसे कह सकते हैं, ये जो बिल्डिंग है ये आपको समुद्र से बाहर निकलता हुआ दिखाई देगा। इसको आप एक कंस्ट्रक्शन साइट भी कह सकते हैं और इसमें एक कॉरपोरेट ऑफिस भी है। ये जो सारा स्ट्रक्चर है ये करीब हंड्रेड फीट टॉल मेटल की स्टिल्ट्स के ऊपर बना हुआ है और देखने में बहुत ही ज़्यादा बड़ा ह्यूज नजर आता है। इसका नाम है मिजेलिन और ये एक ऑफशोर ऑयल रिग है। क्योंकि इस एरिया में ऑयल है समुद्र के अंदर, इसलिए जो बना हुआ है जो स्ट्रक्चर ये तब तक यहाँ पर बना रहेगा जब तक इस एरिया का सारा ऑयल मशीनों द्वारा बाहर ना निकाल लिया जाए। अब जब ये स्ट्रक्चर है तो यहाँ पर काम करने वाले बहुत सारे वर्कर्स भी होंगे। कई बार वो कई कई हफ्तों, कई बार महीनों तक के लिए इन ऑयल रिग्स पर काम करते हैं। और ये जो ऑयल रिग जिसकी आज मैं आपको स्टोरी सुनाने वाली हूँ उसका नाम है मिजेलिन और इन वर्कर्स को वहां पर रफ नेक्स कहा जाता है। इनका ऑफिशियल नेम है रफ नेक्स। और ये जो इनकी जॉब है दुनिया की सबसे डेंजरस जॉब्स में से एक है। यहाँ ये जो रिग है इसकी जो आउटर सरफेस होती है, यानी कि जो बाहर का क्षेत्र है, ये कभी ऑयल के कारण चिपचिपा होता है, कभी पानी के कारण बहुत फिसलन वाला हो जाता है और इतना ज़्यादा स्लिपरी होता है कि इसमें एक्सीडेंट कई बार हो जाते हैं। और अगर आपका कोई मेजर एक्सीडेंट हो गया तो बिल्कुल चांस है कि आप हंड्रेड फीट ऊपर से सीधे नीचे जाकर गिरेंगे। हो सकता है नीचे की किसी मंजिल पर, फर्श पर, या हो सकता है सीधे समुद्र में ही आप जाकर गिरें। तो ये रिस्क हमेशा यहाँ पर काम करने वालों के लिए बना रहता है। और अगर यहाँ पर हवाएं चल रही हों, जैसे कि अक्सर चलती रहती हैं, हो सकता है कि आपका ये जो फॉल का रिस्क है ये कई गुना ज़्यादा बढ़ जाए। और कहा जाता है कि जब हवाएं चलती हैं तब ये रिस्क दस गुना ज़्यादा वहाँ पर बढ़ जाया करता है। इस रिस्क के अलावा जो क्रूड ऑयल यहाँ पर निकाला जाता है वो बहुत ज़्यादा ज्वलनशील होता है, यानी वो जल्दी से आग पकड़ लेता है और आग का खतरा वहाँ पर बहुत ही आम है, बहुत आसानी से वहाँ पर आग लग जाया करती है, इसलिए बहुत ज़्यादा वहाँ पर सावधान रहना पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पर जो सबसे बड़ा खतरा है वो है ब्लो आउट का खतरा। ये ब्लो आउट उसे कहते हैं कि जब हम जिस कुएं में खुदाई कर रहे हैं, यानी कि जिस गड्ढे में जिसमें ऑयल भरा हुआ है उसमें हम ड्रिल चलाकर खुदाई कर रहे हैं, कई बार वो जो कुआं है वो फट जाता है और जब वो फट जाता है तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो इतना बड़ा खड़ा है ये सारा का सारा मतलब कुछ सेकंड्स में ही उड़ जाएगा। इस फिनोमिनन को हम कहते हैं ब्लो आउट होना और ये सबसे बड़ा खतरा है वहां पर।
अब जो रिक्स होती हैं, इनमें व्यवस्था तो की जाती है कि अगर इस तरह की कोई सिचुएशन हो जाए तो अपनी सेफ्टी के लिए, बचाव के लिए वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन सच तो ये है कि अगर इस तरह का कोई ब्लो आउट वगैरह हो गया तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वहाँ के हंड्रेड परसेंट लोग तुरंत ही मारे जाएंगे और ये किसी के भी कंट्रोल में नहीं है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि अगर हम वहाँ पर काम कर रहे हैं तो पूरे टाइम हम वहाँ पर रिस्क में ही हैं। अब मैंने आपको इसके जो डाउन साइड है वो तो बता दिया, लेकिन अगर मैं इसके कुछ फ़ायदे बताऊं तो फ़ायदा सबसे बड़ा यही है कि यहाँ पे काफ़ी हाईली आपको पे किया जाता है, यानी कि जो यहाँ पर सैलरीज वगैरह होती हैं बहुत ज़्यादा हाई होती हैं, कई गुना हाई होती हैं दूसरी जॉब्स की अपेक्षा, इसलिए लोग वहाँ पर काम करने के लिए आते हैं। नहीं तो क्यों जाएगा कोई अपनी जान को रिस्क में डालकर वहाँ काम करने के लिए, लेकिन लोग जाते हैं क्योंकि उन्हें पैसे का भी कहीं ना कहीं अट्रैक्शन होता है। सन 2000 में एक 41 इयर्स ओल्ड व्यक्ति जिसका नाम था गोर्डन मॉफेट, उसके दो बच्चे थे, वो वहाँ पर नौकरी करने के लिए आया, वहाँ पर काम करने के लिए आया। उसकी जो मेन जॉब थी वो ये थी कि जो ड्रिल है जिससे बेसिकली आप कुएं को खोद रहे हैं, ऑयल निकाल रहे हैं, उसकी मेंटेनेंस करना। अब ये जो ड्रिल्स थी वैसे तो वो अच्छी तरीके से काम करती थी, लेकिन कभी कभी क्योंकि ये कॉन्स्टेंटली चलती थी, कभी भी ये रुकती नहीं थी, इसलिए कभी कभी ऐसा हो जाता था कि उनमें कोई प्रॉब्लम आ जाती थी और फिर जाकर उन्हें चेक करना पड़ता था। अगर देखा जाए तो ये जो कंपनीज थी जो इतने बड़े रिस्क में वहाँ पे इन्वेस्ट कर रही थी, ऑयल निकाल रही थी, ड्रिल के रुकने का मतलब था कि उनका पैसा वेस्ट होना, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली वहाँ से ऑयल निकालना चाहती थी, वहाँ से अपना काम कंप्लीट करना चाहती थी और वहाँ से जाना चाहती थी कि ये काम जल्दी ख़त्म हो। अगर ड्रिल ही रुक जाएगा तो उनका बेसिकली सारा का सारा काम वहाँ पर ठप पड़ जाएगा, इसलिए ड्रिल का वर्किंग कंडीशन में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जब भी ड्रिल रुकती थी, चाहे वो दिन हो रात हो, चाहे कितना भी गंदा वेदर हो, चाहे बारिश हो रही हो, लेकिन किसी भी मौसम में किसी भी वक्त आपको वहाँ पर जाना है और ड्रिल को ठीक करना है। इसीलिए इतनी ज़्यादा हाईली पे करके उन लोगों ने वहाँ पे वर्कर्स, इंजीनियर्स वगैरह रखे हुए थे। उस दिन यानी कि 9 अक्टूबर 2000 में, उस दिन गॉर्डन अपनी नौकरी से काम वाम करके आया और उसके बाद आराम से अपने क्वार्टर में सोने के लिए जा रहा था, जब उसको वहाँ पर बुलाया गया ड्रिल की मेंटेनेंस करने के लिए, क्योंकि अचानक से ड्रिल ने काम करना बंद कर दिया था। उसके पास उसके रेडियो पर संदेश आया था कि आप आ जाइए, ड्रिल में कुछ गड़बड़ हो गई है। अब जो गॉर्डन था वो एक बिल्कुल एक्सपर्ट रिग्स पर काम करने वाला व्यक्ति था, उसे बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई कि इतनी रात को उसे क्यों बुलाया जा रहा है। उसे पता था कि मेरी यही जॉब है और ड्रिल का सही होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसने आराम से अपना सामान वामान समेटा और फिर तुरंत ही ड्रिल की मेंटेनेंस करने के लिए चल पड़ा। अब जो गॉर्डन था वो मेन डेक पर पहुंचा। ये जो मेन डेक था ये एक मेटल का प्लेटफॉर्म था जो कि इस रिग के बीचों बीच में स्थित था और यहीं पर ड्रिल भी लगी हुई थी। जब ये डेक पर पहुंचा तो वहां पर इसको अपने कुछ को वर्कर्स भी मिले जिन्होंने बताया कि इसको ड्रिल में कहाँ कहाँ मरम्मत करने की ज़रूरत है और उसे क्या करना है।
अब ये जो ड्रिल थी, जहाँ पे उसका सारा मैकेनिज्म था, वो इस मेन डेक के ठीक नीचे स्थित थी। अब ये जो मेन डेक था, इसके क्योंकि नीचे ये स्थित था सारा मैकेनिज्म तो वहाँ तक जाने के लिए ये जो गॉर्डन था, ये सीधे तो जा नहीं सकता था। इसको वहाँ से जाने के लिए एक लिफ्ट लेनी थी, एक एलिवेटर लेनी थी जो वहीं पर लगी हुई थी। फिर उस एलिवेटर से उसे नीचे वाले हिस्से में जाना था, थोड़ा सा एक फ्लोर नीचे जाना था। और जब ये इस नीचे वाले फ्लोर पर पहुँचता, तब वहाँ से एक माउस होल के ज़रिए उसके जो कोवर्कर्स थे, वो ऊपर से वायर में बांधकर कुछ हार्नेस वगैरह इसको देते। अब ये माउस होल क्या होता है? ये माउस होल होता है कि डेक से नीचे एक छेद जैसा होता है, एक छोटा सा छेद होता है, उससे एक इंसान नहीं गुजर सकता, लेकिन उससे थोड़ा सा छोटा। तो एक होल होता है, तो उससे आप जो नीचे वाला फ्लोर है उस पर खड़ा हुआ व्यक्ति ऊपर खड़े हुए लोगों से बातचीत उस होल के ज़रिए कर सकता है। तो अब जब ये नीचे वाले डेक पे जाएगा तो ऊपर वाले डेक से वो जो माउस होल है, जो करीब दस इंच चौड़ा है, उस छेद के ज़रिए अब जो उसके कोवर्कर्स हैं वो उसे हार्नेस भेजेंगे, वो उसे पहनेगा और उसके बाद उस हार्नेस के ज़रिए लटकते हुए हवा में फिर वो उन तारों के पास, उस मैकेनिज्म के पास जाएगा जिसको उसे ठीक करना है। उस समय उसके जो पैर हैं वो किसी फ्लोर पे नहीं रहेंगे, बल्कि एक तरह से वो हवा में लटका रहेगा। अब आप ऐसे समझिए कि नीचे वाले तल में तो गॉर्डन है जो अब लटकने वाला है और वहाँ पर जाने वाला है। ऊपर वाला जो डेक है जिसको हम मेन डेक कहते हैं, वहाँ पर उसके कोवर्कर्स हैं, साथी हैं। लेकिन ये जो कोवर्कर्स हैं ये काफ़ी ऊपर बैठे हुए एक हॉइस्ट ऑपरेटर से संपर्क करेंगे जो कि वहाँ से ऑपरेट करेगा इस हार्नेस को। यानी कि ये तीनों अलग अलग लेवल पे थे। सबसे नीचे गॉर्डन था, उसके बाद इसके कोवर्कर्स थे और उसके बाद काफ़ी ऊपर एक खंबा जैसा था, एक मीनार जैसी थी, उसमें एक स्टेशन जैसा बना हुआ था, उसमें वो व्यक्ति बैठता था जो अब इसकी हार्नेस को ऊपर बैठकर ऑपरेट करेगा। और वो ऑपरेट कैसे करेगा, वो तो इसको गॉर्डन को नीचे देख नहीं पाएगा क्योंकि वो डेक के नीचे है। तो वो जो कोवर्कर्स हैं वो माउस होल के जरिए बातचीत करके ये सारी चीज़ें ऑपरेट कराएँगे यहाँ से आवाज़ देकर। तो अब जब ये हार्नेस पहन लेता है गॉर्डन, तो वो उस माउस होल से अपने कोवर्कर्स को बताता है आवाज़ देके कि मैंने ये पहन लिया है, मैं रेडी हूँ। अब ये जितने भी कोवर्कर्स हैं ये ऑपरेटर को बताते हैं, होइस्ट ऑपरेटर को बताते हैं, ऊपर इशारा करते हैं एक तरह से। और अब जो ऊपर होइस्ट ऑपरेटर है वो अपनी विंच शुरू करता है। और ये जो विंच है इसमें पूरा मोटे मोटे लोहे के वायर लिपटे रहते हैं, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं। ये घूमती है और उसके घूमने के साथ ही हम किसी व्यक्ति को या तो लिफ्ट करते हैं या नीचे उतारते हैं, यानी कि या तो ये रील उसको ऊपर उठाएगी या नीचे जब करना होगा तो नीचे करेगी। तो अब जो होइस्ट ऑपरेटर था उसे इस विंच को चालू करना था, फिर ये उठकर उस मैकेनिज्म तक जाता जिसको इसको ठीक करना था। उसके बाद जब ये इशारा वहाँ से माउस होल से कर देता कि अब सब कुछ ठीक हो गया है, तो ये जो कोवर्कर्स थे ये ऑपरेटर को इशारा करते, वो इसको वापस नीचे उतारता, फिर वो एलिवेटर के जरिए अपनी हार्नेस उतारने के बाद एलिवेटर के जरिए दोबारा मेन डेक पर चला जाता और काम खत्म। लेकिन क्योंकि आज मैं ये स्टोरी आप लोगों को सुना रही हूँ, इसलिए आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि ये काम इतनी आसानी से नहीं हुआ था।
और यहाँ पर कुछ ना कुछ तो भयंकर होने वाला था। गॉर्डन और उसके कोवर्कर्स इस काम को पहले भी मल्टीपल टाइम्स कर चुके थे और उन्हें पता था कि कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, ये काम बस कुछ मिनटों का है और मैं जल्दी से इसे करके निकल लूँगा। तो अब जो गॉर्डन था वो मेन डेक से अब लोअर डेक पर गया। उसके बाद उसने माउस होल से ऊपर देखा और सिग्नल किया अपने कोवर्कर्स को। अब कोवर्कर्स वहाँ से वायर के ज़रिए उसके हार्नेस को ऊपर से नीचे लोअर डाउन करके उसे भेज रहे थे। अब इसने, यानी कि गॉर्डन ने उस हार्नेस को ग्रैब किया, यानी कि पकड़ा और उसे टाइटली अपने शरीर पर पहन लिया। और जब उसने अच्छी तरीके से उसे पहन लिया, उसमें वायर वगैरह अटैच था क्योंकि अब उसे उठना था ऊपर, उसी के द्वारा उसी तार से उठना था। तो उसने अपने कोवर्कर्स को इशारा किया कि सब कुछ ठीक है और जो कोवर्कर्स थे उन्होंने हॉइस्ट ऑपरेटर को इशारा किया कि अब इसको ऊपर खींचना तुम शुरू करो। अब हॉइस्ट ऑपरेटर ने अपनी विंच को शुरू किया और ये जो गॉर्डन था ये धीरे धीरे अब उस प्लेटफॉर्म से उठना शुरू हो गया और करीब दस फीट अब वो ऊपर उठ चुका था और वहाँ पर पहुँच गया था जहाँ पर अब उसे अपना अगला काम करना था, यानी कि मेंटेनेंस का काम करना था। जब वो वहाँ पर पहुँच गया तो उसने उस माउस होल के ज़रिए ऊपर वाले अपने वर्कर्स को इशारा किया कि मैं अब सही ऊंचाई पर हूँ और विंच को रोक दिया जाए। तो जो उसके कोवर्कर्स थे जो अब उसके करीब ही आ गए थे, क्योंकि माउस होल क्या था, अब वो प्लेटफॉर्म से उठ गया था। तो अब एक तरह से माउस होल के एक सिरे पर गॉर्डन था और दूसरे सिरे पर उसे अब अपने नज़दीकी अपने कोवर्कर्स नज़र आ रहे थे। अब गॉर्डन ने अपने टूल्स निकाले और मेंटेनेंस के काम में लग गया। इस पूरे मेंटेनेंस के काम के दौरान वो स्टीडी रहने की, यानी कि स्थिर रहने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि इतनी ज़्यादा वहाँ पर हवा चलती है कि एक स्थान पर रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। पूरे टाइम जो विंड होती है वो आपको हिलाती रहती है, तो बहुत मुश्किल होता है वहाँ पे स्टेबल रहना और अपना काम करना। लेकिन क्योंकि गॉर्डन को आदत थी इसलिए वो स्थिर रहते हुए अपना काम वहाँ पर निपटाता जा रहा था और अच्छी तरीके से अपना काम वहाँ पर कर रहा था। अब इवेंचुअली गॉर्डन ने अपना काम वहाँ पर कर लिया और जब वो अपना काम कर चुका तब उसने माउस होल से अपने क्रू को इशारा किया कि यहाँ पर मेरा काम अब हो गया है, अब तुम ऊपर सिग्नल कर दो और बता दो ऑपरेटर को कि वो मुझे नीचे उतार दे डेक पर, ताकि मैं एलिवेटर पकड़कर अब ऊपर आ जाऊँ। जब उसके कोवर्कर्स ने देखा कि उसने अपना काम कर लिया है तो उन्होंने हॉइस्ट ऑपरेटर, जो कि काफ़ी ऊपर बैठा हुआ था एक टावर पर, उसको इशारा किया कि अब तुम गॉर्डन को नीचे कर दो और उसका काम खत्म हो गया है। होइस्ट ऑपरेटर समझ गया और उसने बटन ऑन कर दिया, जिससे वो जो तार था वो अब नीचे की तरफ घूमता और गॉर्डन अब ज़मीन पर उतर जाता। लेकिन अब जब होइस्ट ऑपरेटर ने बटन ऑन किया तो उससे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। उसने बटन ऑन तो कर दिया था, लेकिन वो एक्सीडेंटली ये भूल गया था कि अब विंच का जो डायरेक्शन है वो अब नीचे की तरफ होना चाहिए, ना कि ऊपर की तरफ। जैसा कि आपको पता है कि जो विंच थी पहले इसको ऊपर की तरफ पुल कर रही थी ताकि वो उस जगह पर पहुँच सके जहाँ पर उसे मेंटेनेंस करनी है। लेकिन अब उसको क्या करना था, विंच को उल्टा घुमाना था ताकि गॉर्डन अब नीचे की तरफ जाए और डेक पर उतर जाए।
लेकिन अब इसने क्योंकि विंच को उल्टा घुमा दिया था तो अब गॉर्डन फिर से ऊपर की तरफ जाने लगा। ऑलरेडी वो ऊपर ही था, लेकिन ऐसा नहीं था कि विंच बहुत तेज घूम रही थी कि बिल्कुल कुछ सेकंड्स में ही वो क्रैश कर गया हो, ऐसा भी नहीं था। गॉर्डन काफ़ी धीरे धीरे वो विंच ऊपर की तरफ खींचती थी किसी भी इंसान को, इसलिए अब वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा था। ये जो प्रॉब्लम थी ये तुरंत ही गॉर्डन के समझ में आनी थी, लेकिन जो ऊपर माउस होल के थ्रू से देख रहे थे उसके को वर्कर्स, उनको भी तुरंत ये प्रॉब्लम समझ में आ गई। उन्हें लगा कि उसका जो होइस्ट ऑपरेटर है उससे कुछ गलती हो गई है। उन्होंने इतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया, उन्होंने कहा कि ठीक है हम इशारा करके बता देते हैं। वो सब जोर जोर से होइस्ट ऑपरेटर की तरफ चिल्लाने लगे, उसे इशारा करने लगे कि stop stop stop, reverse the winch. लेकिन अब जो होइस्ट ऑपरेटर था उसने अपना काम करने के बाद, यानी कि बटन दबाने के बाद, अब वो इधर उधर देखने लगा था, अपना ध्यान डाइवर्ट कर लिया था। अब वो पता नहीं किस और काम में बिजी था और इन लोगों की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा था। ये जो काम था इस विंच को चलाने का, ये मिलियन टाइम्स बिफोर वो कर चुका था, इसलिए ये उसके लिए एक रूटीन प्रोसेस था, वो इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देता था और इसीलिए अभी वो जो नीचे क्रू मेंबर्स थे उनकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा था, अपने काम में बिजी हो गया था। और उस रात इतनी ज़्यादा हवाएं चल रही थी, इतना ज़्यादा शोर था लहरों का कि ये जो आवाज़ें दे रहे थे होइस्ट ऑपरेटर को वो उसको बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रही थी, आवाज़ें बिल्कुल डाइल्यूट हो जा रही थी। अब क्या था, जो विंच थी वो रील इन करती जा रही थी तार को, और जो गॉर्डन था अब धीरे धीरे माउस होल के नज़दीक आता जा रहा था। गॉर्डन उस हार्नेस से तब तक नहीं निकल सकता था जब तक कि वो प्लेटफॉर्म पर खड़ा ना हो। वो इतनी आसान हार्नेस नहीं थी निकालने के लिए कि आप ऐसे हवा में लटके लटके उसे निकाल सकते थे। वो अच्छी खासी मजबूती से बंधी हुई थी। अब गॉर्डन के पास कोई भी रास्ता नहीं था एस्केप का, वो सिर्फ यही भरोसा कर सकता था कि होइस्ट ऑपरेटर के पास मैसेज जाएगा और ये जो उसको ऊपर खींचा जा रहा है ये इवेंचुअली रुक जाएगा। उसने अभी तक भी इतना ज़्यादा सीरियसली सिचुएशन को नहीं लिया था, उसे लग रहा था लोगों ने देख ही लिया है, वो तुरंत ही ऑपरेटर को बता देंगे। लेकिन जब कुछ और सेकंड्स बीत गए और वो कंटिन्यू अभी ऊपर की तरफ ही खींचता चला जा रहा था, अब वो टेरिफाइड हो गया। अब वो एनॉइड नहीं था, वो चिढ़ नहीं रहा था, बल्कि अब वो बहुत ज़्यादा घबरा चुका था और वो बुरी तरह चीखने लगा। उसके साथ ही जो उसके कोवर्कर्स थे ऊपर जो उसे देख रहे थे वो भी बुरी तरह चीखने लगे। अब वो बहुत ज़्यादा डर गए थे और इनकी इतनी ज़्यादा चीख पुकार सुनकर भी जो होइस्ट ऑपरेटर था वो इनकी तरफ नहीं देख रहा था, उसके पास आवाज़ जा ही नहीं रही थी। अब वो लोग समझ गए थे कि इसका अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए, अपनी तरफ खींचने के लिए हमें कुछ ना कुछ और करना पड़ेगा। तो उनमें से एक वर्कर फ़ोन की तरफ दौड़ा जो कि वहीं पर डॉक पर लगा हुआ था, और तुरंत उन्होंने होइस्ट ऑपरेटर के स्टेशन पर फ़ोन लगाया। फाइनली होइस्ट ऑपरेटर के जो केबिन था उसमें फ़ोन बजा। तब भी वो जो ऑपरेटर था वो नीचे ध्यान नहीं दे रहा था। उसने देखा कि फ़ोन बज रहा है तो उसने कैजुअली फ़ोन उठाया कि कोई फ़ोन होगा। जैसे ही उसने फ़ोन उठाया उसे बहुत चीखने की आवाज़ें आई कि stop the winch, stop the winch. तो वो बहुत ज़्यादा चौंक गया और उसने इमीडिएटली तुरंत ही विंच के बटन पर हाथ मारा और उसको बंद कर दिया।
लेकिन अभी तक काफ़ी देर हो चुकी थी। कुछ सेकंड पहले ही ये जो गॉर्डन था, ये जो माउस होल था उसके अंडर साइड पर पहुँच चुका था। और जैसे ही वो इस माउस होल के पास पहुँचने वाला था, वो समझ गया था कि मैं बहुत ज़्यादा मुसीबत में हूँ। उसने अपने शरीर को वर्टिकल करने की, यानी कि खड़ी पोजीशन में करने की कोशिश की। उसे पता था कि ये जो छेद है बहुत छोटा है, दस इंच का ही है, लेकिन शायद अगर मैं खड़ी स्थिति में होऊँगा तो हो सकता है कि मैं किसी तरह ये जो, क्योंकि बहुत ही मोटा वायर होता है जो विंच खींचती है, आपने देखा होगा फोटोग्राफ्स में, तो हो सकता है कि ये जो वायर है ये किसी तरह मुझे खींचे, जो भी है, मतलब उसको वही सही ऑप्शन लगा। तो उसने अपने शरीर को वर्टिकल करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन जैसे आपने पिक्चर्स देखी कि जब वो हार्नेस में था तो वो एक सिटिंग जैसी पोजीशन में था, तो वो पूरी तरीके से अपने आप को वर्टिकल वहाँ पर कर नहीं पाया। हालाँकि उसे पता था कि अगर वो वर्टिकल पोजीशन में भी इस होल से निकलेगा तो उसको काफ़ी ज़्यादा चोट लगेगी, हो सकता है उसकी हड्डियाँ टूट जाएं, लेकिन फिर भी वो जो डैमेज होता वो फिर भी कम होता। लेकिन उसने कितनी भी कोशिश की लेकिन वो हॉरिजॉन्टल यानी लेटी हुई पोजीशन से वर्टिकल पोजीशन में आ ही नहीं पाया और माउस होल तक पहुंच गया। तो जब वो माउस होल तक पहुंच गया तो उसने अपने हाथ अपने पैर अड़ाकर अपने आप को रोकने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, क्योंकि उसे पता था कि अब पता नहीं क्या होने वाला है उसके साथ। लेकिन वो विंच, वो मशीनरी इतनी ज़्यादा मजबूत थी कि उसके हाथ पैर कुछ भी नहीं कर सकते थे, वो बिल्कुल खिलौने थे उसके सामने। उस छेद से अब उसकी जो वेस्ट थी, यानी कि जो शरीर का बीच का हिस्सा था, वो पहले अब बाहर निकलने वाला था। अब वो धीरे धीरे उसका जो बीच का हिस्सा था वो उस छेद से ऊपर की तरफ खींचने लगा और एक तरह से उसकी जो बॉडी थी वो दो हिस्सों में टूट गई, यानी उसके जो हाथ और पैर थे वो बिल्कुल टूट गए और उसकी कमर वाला हिस्सा, जो हिप वाला हिस्सा है, वो उस छेद से वो विंच ऊपर की तरफ खींचने लगी। इस समय गॉर्डन को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही थी, ऑब्वियसली उसका शरीर टूट रहा था उसके जिंदा रहते हुए ही। वो बुरी तरह चीख रहा था, चिल्ला रहा था, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं था। जैसे ही ऑपरेटर के पास ये मैसेज पहुंचा उसने तुरंत ही स्टॉप की मशीन, लेकिन तब तक सब कुछ हो चुका था, गॉर्डन मर चुका था, उसका शरीर ऑलरेडी टूट चुका था और उसका जो बीच का हिस्सा था वो उस माउस होल से अब ऊपर की तरफ खींच रहा था। और फाइनली उसके टॉर्सो का सिर्फ एक हिस्सा उस माउस होल से ऊपर की तरफ आ गया। बाद में गॉर्डन के घर वालों ने जो कंपनी थी उस पर केस किया और जो कंपनी थी उस पर सिक्सटी थाउजेंड पाउंड्स का फ़ाइन लगाया गया। इसके अलावा उन्होंने एक undisclosed amount of money Gordon के घर वालों को पे किया, जिसका उन्होंने बाद में घर वालों ने खुलासा नहीं किया कि कितना उन्हें कंपनी ने पे किया, लेकिन अच्छा खासा ही उन्हें पे करना पड़ा होगा। तो इस तरह से फाइनली इस दुखद घटना का अंत हुआ। आप लोग मुझे बताइएगा मेरी स्टोरी आपको कैसी लगी। Thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.